स्टूडेंट, लास्ट क्लास में आप सभी लोगों ने भी, हम्म, हम्म, ठीक है, तो लास्ट क्लास में आप सभी लोगों ने जो है बीएमसी CEMENT की कुछ बातें सीखी थी डियर। आज हम आपको वहीं से आगे थोड़ा सा प्रैक्टिस आगे बढ़ाते हैं। और एक क्वेश्चन आपके सब चुनिंदे क्वेश्चन है, मतलब कि सब इंपॉर्टेंट, इसमें एक खोल देना सर, जो आपके हैं अच्छे क्वेश्चनों में से जो है उनका मैंने चयन करके आपके लिए कराने के लिए सोचा है। तो चलिए फिर पहला क्वेश्चन आपके एक क्वेश्चन नहीं है, थोड़ा सा हम ये जानकारी मैंने पिछली क्लास में भी वैसे दी ही थी आपको, वैसा नहीं है, ये बस एक छोटी जानकारी है कि भाई आपका CEMENT का काम क्या है, CEMENT का डेंसिटी हम कितना लेते हैं, CEMENT एक बैग में कितना वेट होता है और साथ ही साथ वॉल्यूम कितना हम लेते हैं, साथ ही साथ आपका लीटर में कितना लिखा जाता है, ठीक है, ये सब तमाम चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ये आपके दिमाग में हर समय होना चाहिए, ठीक है, क्लियर है। चलो आगे आते हैं दोस्तों। हम पहले से क्वेश्चन था हमारे पास कि भाई पूरा CEMENT को बनाने के लिए हम सब लोग जानते हैं कि सबसे ज़्यादा जो यूज होने वाला इंग्रेडिएंट है तो वो लाइम है, चूना है। हमने पहले भी कहा था चूना सबसे ज़्यादा लगने वाला अवयव में से होता है। नेक्स्ट आपसे पूछा जाए, नेक्स्ट आपसे पूछा जाए कि कितना होता है, कौन सा परसेंटेज, तो हमने कहा था कि लाइम जो है लगभग 60 से 65% होता है। सिलिका देखा जाए तो सिलिका आपका 17 से 25% होता है। एल्यूमिना देखा जाए तो 3 से 8% होता है। आयरन ऑक्साइड देखा जाए तो आपका 0.5 से 6% होता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड देखा जाए तो 0.1 से 4% होता है, 1 से 3% सल्फर ट्राइऑक्साइड, ऐसे ही तुम्हारे एल्कलीज वगैरह। हमने ये भी सिखाया था आपको पिछली क्लास में कि लाइम का कितना परसेंटेज रहता है और कितना आ, क्या काम है, ये भी क्या फंक्शन है। ये मैंने आपको मोटे-मोटे तौर पर ये भी समझाया था दोस्तों कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और ये पांच इंग्रेडिएंट बहुत इंपॉर्टेंट है। इनके काम, इनके नाम, इनके काम और इनका परसेंटेज, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए याद रखना इन चीज़ों को, इस टेबल को ज़रूर रखिएगा ध्यान। एक अच्छे इस क्वेश्चन को थोड़ा सा करेक्ट कर देना, पिछली क्लास में शायद मैंने डील ज़रूर किया था, पिछली क्लास में मैंने डील किया था ना। <clears throat> चलो इस क्वेश्चन को करेक्ट कर देना, आज थोड़ा सा शायद मिस्टेक हुआ था, चलो कर लेंगे। एक अच्छे CEMENT में कौन सा अवयव सबसे ज़्यादा होना चाहिए? Tetra calcium alumina ferrite.
नेक्स्ट है डाई कैल्शियम सिलिकेट, तीसरा है, ये वाला तो सही था, एक आगे क्वेश्चन शायद मिस्टेक, उसको मैं करेक्ट करा दूंगा आज। ट्राई कैल्शियम सिलिकेट दिया स्टूडेंट, मैंने कहा भी था आपको कि सी थ्री एस पिछली क्लास में आपने देख लिया था, सी थ्री एस आपको सबसे ज़्यादा होना चाहिए। नेक्स्ट हमने देखा था slow setting cement will have the higher, अगर आपका स्लो सेटिंग CEMENT है तो उसमें हायर क्या चीज़ होता है, तो इस चीज़ को सही कर देना। मैंने शायद पिछली क्लास में ये वाला देखो, स्लो सेटिंग है, इसका मतलब आपका स्लो काम हो रहा है, तो स्लो काम आपका कौन करता है, डाई कैल्शियम सिलिकेट कर देता है। तो हम इसको सही कर देना वहाँ पर, अगर पिछली क्लास में मैंने कुछ और आपको करवाया था तो उसको करेक्ट कर देना डियर स्टूडेंट। ये है आपका डाई कैल्शियम सिलिकेट, क्या नाम है इसका, डाई कैल्शियम सिलिकेट है दोस्तों, ठीक है। C two S, C two O S, इसको बेलाइट कहते हैं, ट्राई कैल्शियम, ठीक है, समझ गए बात को। ये है क्वेश्चन डाई कैल्शियम सिलिकेट, इसकी वजह से स्लो सेटिंग होती है या धीरे धीरे मंद जमाव आपका होने वाला है। भाई आप कहोगे कि सर जमाव की बात करें तो सेटिंग में तो दो ही बस इंग्रेडिएंट होते हैं रिस्पॉन्सिबल, एक सी थ्री ए और एक सी फोर ए एफ। हम तो सर सी टू एस और सी थ्री एस को केवल स्ट्रेंथ में देखते थे, लेकिन नहीं, हम जब कहते हैं कि रैपिडली मतलब कि फास्ट सेटिंग के लिए तो वो आते हैं आपके सी थ्री और सी फोर एफ। लेकिन जब हम बात करते हैं स्लो सेटिंग मतलब कि आपका CEMENT का वर्क जो है धीरे हो रहा है, अल्टीमेट तक मतलब कि आराम आराम से हो रहा है, उसको मतलब सी टू एस बढ़ाया गया होगा, ये ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है the time taken by the dicalcium silicate constituent of the cement to add to strength is called. बोलिएगा क्या बोला गया है, डाई कैल्शियम सिलिकेट कितने समय में सामर्थ्य प्रदान करता है, di calcium silicate. Question number चार। डियर स्टूडेंट ये बात सच है कि शुरुआत की जो स्ट्रेंथ देता है एक दिन, दो दिन, तीन दिन, तो वो कौन देता है, वो सी थ्री एस देता है, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट। लेकिन डाई कैल्शियम सिलिकेट भी स्ट्रेंथ बराबर, मतलब कि देखो इनका कर्व क्या होता है ना, ऐसा बनता है, यहाँ से ये कर्व आपका जाएगा सी थ्री एस का, ये तुम्हारा इधर स्ट्रेंथ है, इधर टाइम है। यहाँ जैसे मैंने कहा कि तुम्हारा एक दिन है, दो दिन, तीन दिन, ऐसा लिख दो, वन मंथ लिख दो, मंथ के हिसाब से लिख दो, one month, two month, three month. तो ये मेरा यहीं से जा रहा है, ये महीना का है ना, तो ऊपर से आ जाएगा, दिन के हिसाब से आ जाएगा ये ऐसा कर्व। लेकिन सी टू एस आपका कुछ आपका चौदह से अट्ठाईस दिन, मतलब कि यहाँ कुछ ऐसा जाएगा। और सबसे मज़ेदार बात है कि कुछ समय के बाद आपका एक साल के लगभग बाद, मतलब कि छः सात महीने के बाद, ये दोनों के दोनों स्ट्रेंथ आपकी कर्व सेम चलता है, फिर दोनों स्ट्रेंथ अपनी बराबर देते रहेंगे फिर। लेकिन शुरुआत में सी थ्री एस जल्दी दे देता है, सी टू एस बाद में दे देता है। और कितने बाद में देता है तो आप कहेंगे कि सर चौदह से अट्ठाईस दिन के बाद ये स्ट्रेंथ देना शुरू करेगा, लेकिन अल्टीमेटली तीन दोनों के दोनों जब बाद में एक साथ आ जाएंगे कर्व, मतलब कि सब इस दोनों के दोनों स्ट्रेंथ जो है दोनों बराबर दे देते हैं। In quick setting cement the compound added is, किसको किस कंपाउंड को ऐड करते हैं दोस्तों? क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पांचवा, क्वेश्चन नंबर पाँच, क्या कहोगे? In quick setting cement the compound added is called as, क्या नाम दोगे इसको? क्विक सेटिंग CEMENT तो आप जानते हैं कि कभी अगर आपको वाटर बॉडी के नियर अबाउट बनाना है तो वहां पर आप क्या करते हैं, जल्दी सेट हो जाए, हमको ऐसा CEMENT चाहिए तो हम एल्यूमिनियम सल्फेट को ऐड करते हैं। ये पिछली क्लास में भी डिस्कस किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the small lumps of the cement evolved, small lumps of cement evolved after the burning are named as, जलने के बाद CEMENT के अवयव कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? तो हम कहेंगे क्लिंकर, हम कहेंगे नूडल्स, नूडल्स सॉरी नूडल्स हिंदी में गलत लिखा है, नूडल्स, हम कहेंगे कंकर या ऑल ऑफ the above. बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट, इसमें तो सोचने वाली बात कुछ है ही नहीं भाई। जहां बात हो गई CEMENT की, तो CEMENT की बनाने की प्रोसेस को याद करो। CEMENT को बनाते हुए आप क्या करते थे, एक तरफ से आर्गिलिशियस मटेरियल लाते थे, एक तरह से कैलेक्रियस वाले, उन दोनों को ले जाते थे आप आ, उसमें बेसिन में, फिर उसको जाके जो है वॉशिंग करते थे, फिर आप पीस लेते थे उनको, उसके बाद वो करते थे, फ्यूल देते थे, फ्यूल मतलब कोयले की मदद से टेम्परेचर बढ़ाते थे। तो जैसे टेम्परेचर बढ़ाया तो वो क्लिंकर में तब्दील हो जाते हैं, छोटे छोटे ढेले। तो यही तो बात कर रहा है, वो क्लिंकर की तो बात कर रहा है, छोटे छोटे ढेले क्लिंकर। लेकिन उन क्लिंकर को फिर हम ग्राइंडिंग मिल में ले जाएंगे, बॉल मिल पीसने के लिए, उनको पीसा जाएगा, उनको ग्राइंडिंग किया जाएगा, तो वो फाइन प्रोडक्ट जो बनता है, फाइन पाउडर, वही तो CEMENT है, है ना। तो क्लिंकर की बातें हैं, ये हाल फालतू की चीज़ें दी हैं, ये फालतू हैं, तो ए ऑप्शन होगा दोस्तों, है ना। चलिए, specific surface area of the rapid hardening cement, ध्यान रखिएगा। वैसे मैं आगे बताऊंगा आपको, ओपीसी का बाईस पचास होता है भाई, ठीक है ना, पीपीसी का तीन हज़ार होता है और आरएचसी का बत्तीस पचास होता है। ये बात ध्यान रखनी है आपको, मतलब कि थ्री टू फाइव जीरो, मतलब कि बी ऑप्शन कर दिया होगा आपने क्वेश्चन नंबर सेवन में। क्वेश्चन नंबर सेवन में हो जाएगा बी ऑप्शन, three two five zero, three two five zero ये होगा दोस्तों, ये हो जाएगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट आगे बता रहा हूँ मैं आपको, टेंशन न ले, इसी क्वेश्चन में बता दूंगा जिसमें कि आपका पीपीसी का कितना लिया जाता है, ओपीसी का, आरएचसी का तो आपने पता लगा ही दिया है। चलिए, वो स्पेसिफिक सरफेस एरिया है, ठीक है, मीटर स्क्वायर पर ग्राम या centimetre square per gram. The residue on the IS sieve number nine of the rapid hardening cement should not be exceed, ध्यान रखिएगा, सबसे पहले बात तो ये ओपीसी नहीं है, आरएचसी का है। ओपीसी और आरएचसी का जो अलग रेजिड्यू रहता है वो अलग अलग है। रेजिड्यू का मतलब आप जानते होंगे कि नब्बे माइक्रोन की एक सीव ली जाती थी, आप फाइनेस चेक करते हैं जब फाइननेस ऑफ CEMENT, CEMENT की फाइननेस जब आप निकालते हैं ना, फाइननेस इसलिए ज़रूरी है डियर स्टूडेंट, जितना ज़्यादा फाइन होता है ना CEMENT, उसकी उतनी रैपिडली स्ट्रेंथ को गेन करने की प्रॉपर्टी बढ़ जाती है। वो रैपिडली गेन करेगा स्ट्रेंथ, जल्दी स्ट्रेंथ को गेन करेगा। तो जितना फाइन होगा उतना अच्छा ही है कहीं ना कहीं, इस बात को ध्यान रखना CEMENT. तो CEMENT की फाइननेस चेक करने के लिए तीन टेस्ट हैं डियर स्टूडेंट। पहला टेस्ट है सीब मेथड, दूसरा टेस्ट है air and Blain's permeability test, सुना होगा आपने, तीसरा है वेगनर और सेडिमेंटेशन टेस्ट। ठीक है, चलिए अगर आप चाहो ये टेस्ट पढ़ने हैं तो आप मेरी क्लास को देख सकते हैं, डिटेल क्लास वहाँ पर समझा रखा मैंने। बीएमसी की डिटेल क्लास देख लेना, आपको दे रखे सारे वीडियो, उसमें आपको सब समझ आ जाएगा। ठीक है, डिटेल क्लास CEMENT की तो ज़रूर देखना। देखो यार बीएमसी के अंदर मैंने बीएमसी के अंदर CEMENT पढ़ा रखा है, ब्रिक, इन चीज़ों को ज़रूर पढ़ के जाएं, ठीक है। और टिम्बर वाला पार्ट, ये तीन टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप कुछ पढ़ो ना पढ़ो, टिम्बर, CEMENT और ब्रिक, इन तीन पढ़ को जरूर जाना जब तक आपका एग्जाम है, ठीक है। चलो इधर देखो, अब हमने कहा कि फाइव परसेंट आपका फाइनेंस है, आरएचसी है, रैपिड हार्डनिंग CEMENT है। रैपिड हार्डनिंग CEMENT जो है एक्चुअली में आरएचसी, खैर छोड़ो आप रैपिड हार्डनिंग CEMENT को छोड़ो, मैं फाइनेंस को निकालने का तरीका बता रहा हूँ। हमारे पास नब्बे माइक्रोन की सीब होती है। ये जो सीब होती है इसका साइज होता है नब्बे माइक्रोन, मतलब कि ये कुछ ऐसा होता है, इसका जो टॉप व्यू देखोगे ना आप, छलनी देखिए आपने जिसमें आटा छानते हैं, ऐसे ही कुछ होता है। स्क्वायरल इसके ये जो होता है स्क्वायर शेप होता है ऐसे, ये जो आपके जाल बिछा होता है ना ऐसे, तो इसमें डालोगे आप CEMENT को डालोगे, CEMENT पे डाल दिया आपने, मान लेते हैं कि आपने सौ ग्राम CEMENT ले लिया, ले लिया, इसको सीव करोगे कितने सेकंड तक, पंद्रह, ठीक है ना, पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट के लिए आप शेक करोगे, इसमें शेकिंग करोगे तो आपका होगा क्या, कुछ CEMENT तो पास हो जाएगा, लेकिन कुछ CEMENT आपका यहाँ पर रेजिड्यू बच जाएगा। तो इस रेजिड्यू का अवशेष मतलब, तो ये जो रेजिड्यू है it should not be greater than ten percent. प्यारे विद्यार्थियों टेन परसेंट से ज़्यादा आपका ये रेजिड्यू बचना नहीं चाहिए अगर आप ओपीसी बना रहे हैं। किसको बना रहे हैं, ओपीसी। और अगर आप रैपिड हार्डनिंग CEMENT बना रहे हैं, क्योंकि रैपिड हार्डनिंग का मतलब क्या है, क्या है कि आपने और ज़्यादा पीसना होगा। ओपीसी तो नॉर्मल CEMENT है, इसके लिए दस परसेंट चल जाएगा। भाई जितना ज़्यादा परसेंटेज आ रहा है इसका मतलब उतना मोटा है, बचने का मतलब यहाँ पर वही तो है। अब आरएचसी का मतलब रैपिडली हार्डनिंग CEMENT है, इसमें और काम तो हम करते हैं, लेकिन सबसे प्रमुख काम जो है वो है फाइन ग्राइंडिंग। इसको और ज़्यादा ग्राइंड किया जाता होगा जब बॉल मिल में ग्राइंड कर रहे थे।
तो ये देखा जाता है कि इसमें पाँच परसेंट रेजिड्यू बस बचना चाहिए, पाँच परसेंट से ज़्यादा बच रहा है इसका मतलब वो फिर मोटा CEMENT है। मोटा CEMENT का मतलब है वो फिर से रैपिडली गेन नहीं करेगा स्ट्रेंथ। मैंने कहा ना कि जितनी ज़्यादा फाइननेस बढ़ती है ना CEMENT की, उतनी उसकी रैपिडिटी बढ़ती है स्ट्रेंथ गेन करने के लिए, रैपिडली स्ट्रेंथ गेन जिसको कहते हैं। तो रैपिडली स्ट्रेंथ गेन कहाँ से होगी भाई, जब आपका रेजिड्यू ज़्यादा बच रहा है तो पाँच परसेंट लिमिट इसकी याद रखना। मैं लिख, लिखा देता हूँ आपको, लिखाया हुआ है यहाँ पर, मैंने लिखा हुआ है आपके लिए। देखो, for OPC the residue present in OPC cement should not be exceed ten percent. क्या बोला था मैंने ओपीसी के लिए कितना, ये ओपीसी है ordinary Portland cement ten percent by the dry weight. Okay, specific surface area कितना बोला था मैंने, दो सौ पच्चीस मीटर स्क्वायर पर किलोग्राम, या आप इसी को दो दो पाँच जीरो मीटर स्क्वायर पर ग्राम लिख सकते हैं ना, वो बात आपकी है। नेक्स्ट मैंने कहा था कि रैपिड हार्डनिंग CEMENT के लिए dear student should not be exceed five percent residue, पाँच परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और इसका स्पेसिफिक सरफेस एरिया बत्तीस पचास का था ना, यहाँ पर तीन सौ पच्चीस मीटर स्क्वायर पर किलोग्राम, ठीक है ना, यूनिट को ध्यान से समझना। तीसरा पीपीसी पूछा जाता है आपको, पोर्टलैंड पोजोलाना CEMENT, ये तो हो गया आपका आरएचसी, ठीक है, ये हो गया आरएचसी, ये हो गया आपका ओपीसी, और तीसरा जो काम है वो है आपका पीपीसी का, पोर्टलैंड पोजोलाना CEMENT. इसके लिए भी पाँच परसेंट है दोस्तों जो रेजिड्यू है, क्योंकि इसकी भी जो वो है रैपिडली स्ट्रेंथ गेन कराने की कोशिश करते हैं, पाँच परसेंट है। और स्पेसिफिक सरफेस एरिया इसका थ्री हंड्रेड है। देखो ना, आप खुद देखो, ओपीसी का स्पेसिफिक सरफेस एरिया कम, जिसका स्पेसिफिक सरफेस एरिया कम होता है मतलब वो मोटी रहती है सॉइल, सॉइल बोल रहा हूँ CEMENT. स्पेसिफिक सरफेस एरिया ज्यादा का मतलब महीन सॉइल है, तो ये देखो ज्यादा महीन है, इससे भी महीन है, ये तीन सौ पच्चीस है। तो अगर कभी पूछा जाए कि भाई बताएगा इन तीनों में से, तीनों CEMENT में से ओपीसी, ओपीसी, पीपीसी और आरएचसी में से सबसे ज्यादा फाइननेस किसकी है, तो हम कहेंगे कि सर ऐसा है ऑर्डर, सबसे ज्यादा फाइननेस क्या है, इस ऑर्डर को मैंने कह दिया आपको कि फाइननेस के ऑर्डर पर कैसे पता लगा सर, हम स्पेसिफिक सरफेस एरिया के बेस पर लगा। आरएचसी का था सर तीन सौ पच्चीस, इसका था सर पीपीसी का तीन सौ और ओपीसी का था सर दो सौ पच्चीस। और हम जानते हैं कि रेजिड्यू अगर आप देखें सेम सीव में इसका रेजिड्यू बचा केवल आपका इसका पाँच परसेंट, इसका भी पाँच परसेंट ही था वैसे तो, और इसका तो दस परसेंट था। ये सबसे मोटी जो है ओपीसी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया आपका CEMENT के बारे में बातें, क्लियर है। तो हम कहेंगे जब आरएचसी की बात हो गई है सर, तो यहाँ पर तुरंत अब जवाब आ जाना चाहिए कि पाँच परसेंट है, क्योंकि आरएचसी की बातें हो रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ रहा हूँ। अगेन एक क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है ये, अभी जस्ट पहले मैंने कहा है, ये क्वेश्चन कई जगह पर, कई जगहों पर आता है ये क्वेश्चन, एक्चुअली में पहले भी आया है और अभी भी आएगा और आता भी रहेगा।
2017 में 16 में पूछा गया है, झारखंड में, हिमाचल प्रदेश में भी पूछा है, एमपी में भी पूछा है, ssc je का भी है, C W S M D S का, और हम बोलेंगे सर यूपी पीसीएल का जेई का भी है, और हम बोलेंगे सर डीएमआरसी जेई का भी है। तो आप देख सकते हैं कितनी जगह पर ये क्वेश्चन पूछा गया, जबकि कुछ है नहीं। अगर आपने एक बार पढ़ लिया ढंग से तो आप तुरंत भाई रोज के रोज इसका जवाब जब तक ये आता रहेगा सवाल का सवाल का जवाब कर सकते हो। यही तो बताया था मैंने, एक बैग जो CEMENT होता है 0.347 मीटर क्यूब का है, क्योंकि डियर स्टूडेंट जब हम वॉल्यूम की बात करते हैं तो वेट पर यूनिट डेंसिटी होता है, क्योंकि हम density is equal to weight per unit volume पढ़ते ही हैं। वेट 50 किलोग्राम है और 1440 आपका डेंसिटी होता है, तो यही चीज़ तो आती है यहाँ से। और इसी को जब हम हज़ार का मल्टीप्लाई करते हैं तो 34.7 लीटर में आ जाता है वो, और उसी को अप्रॉक्सीमेट आप 35 लीटर भी लिखते हैं। तो ये चीज़ें मैं बता चुका हूँ आपको। तो ये आ जाएगा आपका बी ऑप्शन 0.0347 क्यूबिक मीटर है ये, सी यू एम का मतलब होता है क्यूबिक मीटर। ओके ठीक है जी, क्यूबिक मीटर इसको बोला जाता है, ठीक है, ओके। आगे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहा है। The diameter of the plunger use in the Vicat apparatus is. Diameter क्या होता है उस विकाट प्लंजर का? अरे विकाट अपरेटस तो देखा है ना कि नहीं देखा है? क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस हम कहेंगे कि सर एक्चुअली में उसका डायमीटर जो होता है प्लंजर का है कितने एम एम का होता है वो डायमीटर? मतलब कि जो आपका एक तो स्क्वायर होता है, एक सर्कुलर होता है, तो ये तुम्हारा वो जो डायमीटर होता है प्लंजर का ना, जिससे कि पेनेट्रेट होता है। मैं बता देता हूँ, देखो क्या है क्वेश्चन। देखो जब आपका अटैचमेंट, देखो बिकाट मॉड ऐसा रहता है, मैं थोड़ा सा आपको आइडिया दे दूं, तो ऐसा ही प्लंजर रहता है। ये पहली बार में रहेगा सर्कुलर जब आप कंसिस्टेंसी टेस्ट निकालेंगे, और यहाँ तुम्हारा ये वो रहता है मॉड रहता है, बिकाट मॉड चालीस एम एम का, चालीस एम एम का मॉड रहता है। तो ऊपर से ये लगभग कितना चुभना चाहिए, तैंतीस से पैंतीस एम एम आपका चुभना चाहिए, नीचे से पाँच से सात एम एम, क्योंकि चालीस एम एम का है। तब हम कहेंगे कि परफेक्ट इनिशियल कंसिस्टेंसी। करना तीनों जगह पर कंसिस्टेंसी टेस्ट करें, इनिशियल सेटिंग टाइम या फाइनल सेटिंग टाइम, तीनों ही जगह आपका एक, एक ही तुम्हारा अपरेटस यूज होता है जिसका नाम है बिकाट अपरेटस। तीनों के लिए यही होता है, कभी पूछा जाए तो। बस यहाँ पर निडल चेंज होती है, जो उसकी मॉड की निडल होती है ना, मॉड जो चुबाते हैं उसकी निडल होती है बस चेंज। यही पूछा भी गया था अभी। देखो स्क्वायर के लिए अभी तुम्हारा वो पूछा गया था कि आपका जो कंसिस्टेंसी टेस्ट निकालते हैं तो वो जो डायमीटर रहता है प्लंजर का वो कितना रहता है, तो आप कहेंगे टेन एम एम आंसर आ गया। लेकिन यहीं पर इनिशियल सेटिंग टाइम करते हुए अब उसका स्क्वायर नीडल होती है, वो उसकी नीडल को हम चेंज कर देते हैं तो स्क्वायर नीडल हो गई वन एम एम स्क्वायर की। लेकिन जब फाइनल सेटिंग टाइम निकालते हैं तो उस समय एक कॉलर होता है, फाइनल सेटिंग टाइम में कॉलर, कॉलर का मतलब कुछ ऐसा होता है वो कुछ ऐसे, और यहाँ पर ये पूरी डायमीटर की बात करता है, तो ये पाँच एम एम का कॉलर होता है डियर स्टूडेंट, ठीक है जी। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो आंसर हो गया टेन एम एम का डायमीटर का प्लंजर यूज हुआ था। चलिए अभी जस्ट पहले मैंने इसकी बात की है, तो सबसे पहले जवाब आना चाहिए। The cement paste is of normal consistency in Vicat apparatus if the rod, rod है यहाँ पर, if the rod penetrate by, है, ठीक है, बताओ इसमें क्या होगा, ठीक है। अब देखो इसमें देखो ना, मैंने अभी जस्ट पहले कहा था कि तैंतीस से पैंतीस एम एम होता है, लेकिन ये टॉप से कह रहा है, ठीक है ना। अगर आप देखें ऑप्शन में भी देखे जाए तो ऑप्शन में कुछ लिखा नहीं है वैसे कि टॉप से बॉटम से है, लेकिन जो विकाट मॉड होता है आप खुद जानते हैं कि वो चालीस एम एम का होता है। तो टॉप से वो जो निडल है वो पेनिट्रेट होगी आपकी कितनी टॉप से, ये होती है आपके तैंतीस से पैंतीस एम एम, तब जाके आप कहेंगे कि हाँ इतनी निडल आपकी पेनिट्रेट हुआ है, तो वो जो पानी लगा होगा सीमेंट को मिलाते हुए वो पानी अच्छा कंसिस्टेंसी का है, है ना। अब आते हैं कि यहाँ पर आपका बॉटम से कभी पूछा जाए तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग पता लग जाएगा, तो ये आपका पाँच से सात एम एम होना चाहिए, लेकिन ऐसा तो है नहीं था, तो आपका यही होगा डियर स्टूडेंट सबसे बेस्ट जो है। चले जी, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर बारहवां। कितना समय लगता है भाई ओपीसी का? ये तो बहुत सीमेंट सिंपल हो गया यार। OPC ordinary Portland cement, OPC है कि नहीं है? ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट। ओपीसी के लिए एक आता है आईएसटी और एक आता है आपका एफएसटी। रट डालो ना, वैसे तो रटा होगा आपने, मुझे जहां तक उम्मीद है। इनिशियल सेटिंग टाइम और एक आता है FST final setting time. Initial setting time इसका बस तीस मिनट है और दूसरा है आपका फाइनल सेटिंग टाइम दस घंटे। दस घंटे को आप दस गुणा अगर आप साठ कर दें तो आप लिख सकते हैं छः सौ मिनट भी ना, चलो खैर हटा दो, तो दस घंटे ही। देखो इनिशियल सेटिंग का मतलब होता है डियर स्टूडेंट कि आपका सीमेंट जो है कितने समय में, मिनिमम से मिनिमम समय में, कितने समय में अपनी वो प्लास्टिसिटी को लूज कर दिया है। प्लास्टिसिटी लूज होता है इसका मतलब, नॉट इलास्टिसिटी, ध्यान रखिए प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी का मतलब होता है, अगर आपसे सेपरेटली कभी कोई प्लास्टिसिटी शब्द का मतलब पूछे, इसका मतलब होता है इट्स इन प्लास्टिक का मतलब होता है कैन बी मॉल्डेड, मतलब कि अगर बॉडी में किसी भी पेस्ट में, जो सीमेंट का पेस्ट बनाया आपने, उसमें अगर प्लास्टिसिटी जब तक होती है, अगर जब तक प्लास्टिसिटी होती है तब तक वो किसी भी शेप में ढल सकता है, लेकिन जैसे उसकी प्लास्टिसिटी लूज हो गई तो आप वो किसी भी शेप में ढाल जा सकते हैं। कहने का मतलब मेरा ये है डियर स्टूडेंट, प्लास्टिसिटी लूज का मतलब जैसे मैं कहूँ ओपीसी, तो ओपीसी में 30 मिनट के अंदर, 30 मिनट के अंतराल में या अंदर आप उसको किसी भी शेप में, कोई भी मॉड आप ले लो, मूर्ति बनाओ, बर्तन बनाओ, आप बीम बनाओ, कोई भी शेप में ढल सकता है, लेकिन 30 मिनट के बाद वो इनिशियली सेट करना शुरू कर देगा, कुछ कुछ हद तक वो सेट करना शुरू हो जाएगा, कुछ कुछ पार्टिकल आपके सेटिंग में आना शुरू हो जाएगा। तो ऐसा सीमेंट आप फिर किसी मॉड में यूज नहीं कर सकते, किसी भी शेप में अच्छे तरीके से ढाल नहीं सकते, क्योंकि उतना क्वेश्चन नहीं रहेगा। समझ के बात को? उसी शब्द को हम कहते हैं आपका प्लास्टिसिटी लूज कहना, उसको कहते हैं प्लास्टिसिटी लूज करना शुरू कर देगा 30 मिनट के बाद। क्वेश्चन आता है इसलिए इस पर डिस्कस कर रहा हूँ। अब आप कहेंगे सर फाइनल सेटिंग टाइम क्या होता है? फाइनल सेटिंग का मतलब होता है पूर्ण तरीके से, संपूर्ण तरीके से आपका एक हार्डर मास बन चुका अब, समझ गए बात को? चलेगा। तो हम कहेंगे कि सर तीस, ए, छः, दस घंटे है सर, फाइनल पूछा था ना, मैक्सिमम फाइनल सेटिंग टाइम, हाँ तो फाइनल आपका 10 घंटे हो गया, बी ऑप्शन। चलो पढ़ो इसको ध्यान से। Which one is not correct, मतलब कि यहाँ पर से सही नहीं है जो नॉट करेक्ट का मतलब है क्वेश्चन नंबर आपका 13वां, जल्दी जल्दी जवाब करो। क्वेश्चन नंबर 13, चलो क्वेश्चन नंबर 13वां का जवाब करो जरा। एक्चुअली में डी इसमें, डी ऑप्शन इसमें जो है ना है ही नहीं, चलो डी मैं बना देता हूँ इसमें, चलो ठीक है कोई दिक्कत नहीं। इधर देखो मैं बताने वाला हूँ क्या आपको, पहले पढ़ो, आप पढ़ो जरा ध्यान से।
The temperature range in the cement kiln is 13 to 1500 degree centigrade. Cement भट्टी का तापमान इतना रखा जाता है। Before testing the setting time of cement one should test of for consistency. बिल्कुल सही, देखो ये तो सच है भाई। वैसे तो अगर देखा जाए मोटे मोटे तौर पर तो वेट प्रोसेस जो होता है 1400 से 1500 से 1600 डिग्री सेंटीग्रेड हम जाते हैं, और वैसे देखा जाए तो 1300 से 1400 डिग्री से, मतलब कि 1400 से 1500 डिग्री हम जाते हैं ड्राई प्रोसेस में, लेकिन ये फिर भी रेंज के अनुसार सही है, ये सच है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। Before the setting testing setting time, initial setting करो या फाइनल सेटिंग, उससे पहले क्या चाहिए आपको, पी की वैल्यू, इनिशियल कंसिस्टेंसी चाहिए। और आपको इनिशियल कंसिस्टेंसी जब मिल जाती है, मतलब कि सॉरी एक्सटर्नल कंसिस्टेंसी जब मिल जाता है, इसी के हिसाब से आप सेटिंग टाइम करते थे 0.85 टाइम्स ऑफ पी पर, करते थे कि नहीं करते, याद आ रहा होगा, है ना। जब आप इस तरह से कर देते हो तो यही कहना चाह रहे हो, तो ये भी तो सच है, ये भी सही है। The mass concrete for mass concreting for low heat cement is, बिल्कुल सही बात है। जब आप यूज अमाउंट में, बहुत बड़े अमाउंट में सीमेंट को यूज करते हैं, ऐसे कंक्रीटिंग आप जब करना चाहते हो तो वहां पर लो हीट सीमेंट, क्योंकि अगर आपका बहुत ज़्यादा हाई हीट सीमेंट अगर आपने यूज किया तो आपके बहुत बड़े बड़े या छोटे छोटे क्रैकिंग पड़ना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा एनर्जी, बहुत ज़्यादा हीट ऑफ हाइड्रेशन एकदम से जो है जनरेट होती है, इसलिए हम लो हीट सीमेंट यूज करते हैं, जैसे आपका डैम डूम वगैरह में, ठीक है ना। चलिए जी, तो ये तीनों ऑप्शन सही थे डियर स्टूडेंट। यहाँ पर एक ऑप्शन और हमारे बना हुआ था वो, लेकिन वो कट गया था, डी जो था आपका डी ऑप्शन, डी ओ सबने था आपका नन, तो यही इसका आंसर होगा डियर स्टूडेंट। क्यों? क्योंकि डियर स्टूडेंट कोई भी आपका असत्य है नहीं, तो हम कहेंगे कोई भी असत्य नहीं है डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। Cement bag contains the 0.035 cubic metre of, मतलब कि 0.035 मतलब कि वही, यही समय पता लग गया कि हमारा सीमेंट का बैग वही स्टैंडर्ड वाला है, 50 किलोग्राम का बैग वाला है। तो सीमेंट कंटेन्स द इतना cubic metre of the cement volume, how many bag will be 1 ton of the cement comprise. मतलब कि इसको देखते हुए हमें ये पता लग गया कि वो जो सीमेंट है वो स्टैंडर्ड जो, जो बैग आपका 50 किलोग्राम का रहता है ना, वही उसी की बात हो रही है। तो ये कह रहा है कि एक टन सीमेंट के लिए कितने बैग लगेंगे, एक टन सीमेंट के लिए। देखो भाई, एक बैग में होता है 50 किलोग्राम, ये कह रहा है कि एक टन में, एक टन का मतलब होता है दोस्तों, एक टन का मतलब होता है दोस्तों 1000 किलोग्राम। भाई एक बैग मतलब 50 किलोग्राम का एक बैग, तो 1000 किलोग्राम का कितना बैग? तो हम कहेंगे कि सर 1000 किलोग्राम को भरने के लिए आप क्या करोगे, कितने बैग लगाओगे, क्योंकि एक बैग में तो 50 किलोग्राम आता है, तो 1000 बटे जब 50 करोगे तो आपका हो जाएंगे 20 बैग। तो मतलब 1000 किलोग्राम को भरने के लिए कम से कम 20 बैग आपको चाहिए, और यही पूछा भी गया था एक सीमेंट के बैग भरने के लिए कितना बैग। तो डी ऑप्शन यहाँ पर शायद आपको कट रहा होगा, ये दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? तो 20 है इसका आंसर भाई, ठीक है ना, 20 होगा इसका आंसर, समझ गए। चलो आगे बढ़ते हैं next. Which one is not correct about the Bogue's compound of the cement? Bogue's compound of the cement बताओ। क्वेश्चन नंबर 15, पंद्रहवें क्वेश्चन का जवाब करना है।
बताओ, यहाँ पर आपको नॉट करेक्ट बताना है ना, गलत बताना है। चलो गलत बताओ। C three S has maximum percentage compare to other, C three S has maximum percent, हाँ ठीक है, सबसे ज़्यादा तो यही होता है CEMENT में, सबसे ज़्यादा सी थ्री एस का ही परसेंटेज रहता है, ये बात सच है। C three S is responsible for, ये सही है ये गलत है? सबसे ज़्यादा रहता है क्या ये सी थ्री? अब देखो यार ये बात सच ऐसा बिल्कुल नहीं है, वैसे मोटे मोटे तौर पर देखा जाए तो इसका बहुत ज़्यादा परसेंटेज नहीं है, लेकिन हाँ कंपेयर टू अदर थोड़ा सा इसका ज़्यादा वेटेज रहता है, तो ये कहीं ना कहीं आप कहेंगे सही है, दिस इज द करेक्ट। दूसरा ऑप्शन देखा जाए तो C three S is responsible for ultimate strength, गलत हो गया जी ये, क्यों? क्योंकि मैंने कई दफा आपको बता दिया है कि सी थ्री एस जो करता है, सी थ्री एस ये इनिशियल स्ट्रेंथ देता है, शुरुआत की स्ट्रेंथ देता है, ये इनिशियल स्ट्रेंथ रट ही लिया होगा यार अब तो आपने, अब तो नहीं भूलोगे। सी टू एस जो होता है ये आपका अल्टीमेट स्ट्रेंथ देता है दोस्तों। अल्टीमेट स्ट्रेंथ का मतलब होता है फाइनल स्ट्रेंथ, अल्टीमेट स्ट्रेंथ मतलब फाइनल स्ट्रेंथ, बाद की स्ट्रेंथ, ठीक है। सी टू एस क्लियर है यहाँ तक? तो ये तो देखते ही गलत हो गया, तो आपका आंसर ही बी हो जाएगा। फिर भी पढ़ लेते हैं, C two S responsible for ultimate strength, ये सच लिखा है। All of the correct, all कहाँ करेक्ट हुए यार, तो अब क्या होगा B option sir, B option हो जाएगा सर यहाँ पर। नेक्स्ट आंसर बी था, ठीक है, आंसर बी है। For marine work the best suitable cement is, marine work के लिए ये तो रटी लिया होगा आपने क्वेश्चन नंबर सोलहवें में। क्वेश्चन नंबर सोलहवें में क्या होगा आंसर? तो भाई मरीन वर्क मतलब समुद्री कार्य के लिए हम क्या करते हैं, ब्लास्ट फर्नेस स्लैग यूज करते हैं, ठीक है ना। ब्लास्ट लो हीट CEMENT आपका जनरली जो है डैम वगैरह के लिए यूज करते हैं। रैपिड हार्डनिंग CEMENT रोड के रिपेयरिंग वर्क के लिए यूज करते हैं, क्योंकि आपको जल्दी से जल्दी उसको हार्डन करना है, तो रिपेयरिंग वर्क के लिए इसको यूज करते हैं, रोड रिपेयरिंग वर्क के लिए। ओपीसी आप जनरल आरसीसी बीम आरसीसी कॉलम मतलब ऑर्डिनरी वर्क के लिए नाम से लिखा है, लेकिन आपका जो ब्लास्ट फर्नेस स्लैग CEMENT है ये वाला, ये किया जाता है डियोस्टोन आपका कहाँ पर यूज, आपके मरीन स्ट्रक्चर के लिए, ये मरीन वर्क के लिए, समुद्री कार्यों के लिए। तो आपके डी ऑप्शन जो है करेक्ट होगा। समझ गए बात को? मुझे बताओ समझते जा रहे हो या नहीं जा रहे हो? हैं, चीजें क्लियर हो रही हैं? चलिए, which one is correct about the cement, cement के सामर्थ्य संदर्भ में कौन सा कथन सही है? भले बता बताओ भाई। यहाँ पर आपका जो है चारों के चारों ऑप्शन को पढ़ें, डी ऑप्शन में सभी है, ऑल मतलब डी ऑप्शन जो दिख नहीं रहा होगा आपको ऑल लिखा है उसमें, तो जवाब करें हम।
तो पहला ऑप्शन को अगर आप पढ़ें ध्यान से, पहला ऑप्शन को पढ़ो जरा, फर्स्ट ऑप्शन को पढ़ें। Firstly cement was Portland cement invented by Joseph Aspdin 1824 in England. सही बात है, इंग्लैंड में ही सबसे पहले सीमेंट की खोज हुई और ये किसने कहा, जोसेफ एस्पडिन ने की, और 1824, और इसका नाम हमारा इसलिए ही पोर्टलैंड भी कहा गया है क्योंकि इंग्लैंड की एक जगह है पोर्टलैंड, तो वहीं इसलिए इसका नाम भी पोर्टलैंड जो है ओपीसी आप बढ़ते भी हैं, ये सच है। जनरली डेंसिटी ऑफ सीमेंट, बिल्कुल ये तो आपने रट ही दिया है, पहले ही शुरुआत ही करी इसी से ही, 1440 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, लेकिन ये पता नहीं होगा शायद आपको स्पेसिफिक ग्रेविटी सीमेंट की कितना लेते हैं, तो 3.15 लिया जाता है, ये बात भी सच है। तो यहाँ पर डियर स्टूडेंट आपका डी ऑप्शन होगा, सब सही है, यहाँ पर कोई भी गलत नहीं है भाई, सब सही है। चलिएगा देखिएगा, as per I S code the compressive strength of the OPC after 3 days, 3 दिन की बात हो रही है dear student. Question number nine eighteen, question number 18, अठारहवें की बात हो रही है दोस्तों। देखो यार क्या होता है ना, एक होता है 3 दिन और एक होता है 7 दिन और एक होता है 28 दिन। एक्चुअली में जब हम क्यूब टेस्टिंग करते हैं सीमेंट की, 70.6 mm का जो क्यूब होता है, इससे जब हम स्ट्रेंथ निकालते हैं ना, ये जो ग्रेड होता है हमारे ओपीसी की, जैसे मैं बात करूं ओपीसी की, तो ओपीसी के बेटा 3 ग्रेड हैं, एक ग्रेड आपका 33 और एक ग्रेड आपका 43 और एक है आपकी 53। ये ग्रेड क्या है, ये एक्चुअली में 33, 43 और 53 का मतलब है ये कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है, किसमें, न्यूटन पर एम स्क्वायर में कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है actually. This is nothing, this is the actually compressive strength. 33, 43 और 53 क्या है, ये कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है दोस्तों, ये क्या है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है एक्चुअली। समझ रहे हो बात को ये नहीं समझ रहे हो?
हम्म, अब सही है ना, बीच में दिख नहीं रहा होगा आपको उधर, अब सही हो गया फिट कैमरा ना, अब सही है। तो हमने कहा कि जो आपका 70.6 है, जब देखो अब जो सामर्थ्य है आपकी वो ओपीसी की 33, 43 और 53, ये क्या है, सामर्थ्य है। लेकिन ये जो सामर्थ्य है कितने दिन पर है तीनों की, ये मैं कहूँ कि आपका ये कितने दिन पर है, ये जो सामर्थ्य है न्यूटन पर, ये 28 दिन पर है, 28 डेज पर है सामर्थ्य। तो कभी भी अगर आपसे पूछा जाए कि जो आपकी 28 डेज की जो स्ट्रेंथ है ना, जिस ग्रेड की जो लिखा है, जैसे 33 है तो उसकी 33 दिन की स्ट्रेंथ है, वो 43 है तो 40 दिन की स्ट्रेंथ। तो इसी तरह से 3 दिन के आप किसी भी ग्रेड की निकाल सकते हैं, बस आपको 1/2 करना है, 1/2 ऑफ 33, 28 डेज स्ट्रेंथ। जैसे मैं एग्जांपल के लिए कहूँ तो ये हो जाएगा आपका थर्टी, 33। जैसे मैं 33 वाले ग्रेड की बात करता हूँ, एक बता रहा हूँ और आप खुद कर लेना, एक बता रहा हूँ और खुद कर लेना। जैसे 7 डेज है तो 7 डेज ये माना गया कि टू बाई थर्ड परसेंट, मतलब कि 50% लगभग, और ये लगभग लगभग 66% के करीब लगते हैं हम। 66% का मतलब two by third of 28 days strength of grade, जो सा ग्रेड आप पढ़ रहे हैं तो आप खुद बता सकते हैं। और 28 दिन की कितनी स्ट्रेंथ है सर, 33 ग्रेड की, ये 33 ग्रेड की बात कर रहा हूं मैं, एक बता रहा हूं और ग्रेड की आप खुद लिख लेना। तो फिर थ्री डे, थ्री डेज के होते हैं one by two of thirty three percent, मतलब कि 28 दिन की स्ट्रेंथ के वन बाई टू करोगे, 28 दिन की स्ट्रेंथ का ही टू बाई थ्री करोगे, मतलब कि सीधे सीधे। तो ये देखा जाए तो आपका कितना हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा आपका 16 के करीब, 16 एम पी ए मेगा पास्कल, ये आपका न्यूटन पर एम स्क्वायर। यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह दूने बाईस, मतलब कि 22 एम पी ए, तो ये आ जाता है 22 एम पी ए। इसी तरीके से आप निकाल सकते हैं 43 का भी और 53 का भी। तो आप देख रहे हैं कि 3 दिन की जो स्ट्रेंथ आ गई आपके 16 एम पी ए आ गए दोस्तों। ये लॉजिक याद रखना, ये पूछा भी ज़्यादातर डायरेक्टली कि CEMENT की जो ग्रेड होते हैं 33, 43 या 53, उनकी 3 दिन की स्ट्रेंथ क्या होती है, तो वो वन बाई टू होता है लगभग, और 7 डेज की क्या होती है तो टू बाई थर्ड होता है लगभग। तो उस तरह से आप दिमाग लगा सकते हैं। चलिए, तो 16 एम पी आ गया ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ssc je में था ये, which one of the below is not the property of ferro cement. Ferro cement आप सुनते थे कभी जीवन में या नहीं सुना आपने? फेरो CEMENT निम्नलिखित में से कौन फेरो CEMENT का गुण नहीं है? देखो सबसे पहले फेरो CEMENT आपको पढ़ना है भाई, उसके बाद हम क्वेश्चन में आते हैं कि फेरो CEMENT क्या है। Ferro cement is the type of the thin wall reinforced concrete commonly constructed on the थिन वॉल, पतली वॉल रिइंफोर्स्ड कंक्रीट है, मतलब कि स्टील की वायर के साथ साथ सीमेंट को यूज करते हैं तो रिइंफोर्समेंट हो जाता है। भाई रिइंफोर्समेंट कंक्रीट किसको कहते हैं, आरसीसी किसको कहते हैं आप, जब भी आपका स्टील के साथ कंक्रीट लगता है। तो इसमें भी कुछ ऐसा ही होता है डियर स्टूडेंट। होता क्या है, commonly constructed on the hydraulic cement mortar, reinforced मतलब steel with closely spaced layer of continuous and relatively small wire mesh, मतलब कि जो तार हैं आपके स्टील के तार हैं उनके एक जाल बिछाया जाता है इंटरनली। दिस मेश जो जाल है मेड बाय मेटलिक और अदर सुटेबल, वैसे तो मेटलिक ही होता है लेकिन अदर सुटेबल से भी हो सकता है, लेकिन वैसे जनरल मेटलिक होता है। तो आप देख रहे हैं क्या, अंदर आपने बिछा दिया बढ़िया से बारीक बारीक तारें और ये बाहर से आपका सीमेंट पड़ गया ये, ठीक है ना। तो ये है डियर स्टूडेंट एक तरह का सीमेंट कंक्रीट, इसको कहते हैं फेरो सीमेंट। तो ferro cement this is nothing, this is the type of the thin wall reinforced concrete. Thin wall कोई पतली वॉल है, बहुत मजबूत वॉल आपको बनानी है। जनरली वॉल तो आप कंक्रीट से बनाते नहीं है, आरसीसी से, आप क्या करते हैं ब्रिक से बनाते हैं, ईंट से, लेकिन कभी कभार ऐसे बनाते हैं मजबूती देने के लिए कि अच्छे से परफेक्ट तरीके से लोड को डिस्ट्रीब्यूट भी करे। तो thin wire, thin wall reinforce concrete है, पतला सा एक जाल बिछाया जाता है आपका बारीक बारीक तारों का, ठीक है ना, समझ के बात को चलिएगा। अच्छा, हम कहेंगे कि सर इसके फायदे क्या है, नुकसान क्या है, क्वेश्चन से समझते हैं। पहली बात है, ध्यान से सुनिएगा, इनमें से गलत बताना है, नॉट अ प्रॉपर्टी जो नहीं है, इम्परवियस नेचर, ठीक है, बिल्कुल सही बात है भाई। जहां आप एक तरफ से ब्रिक की वॉल बना रहे थे और ऐसे ही आपने इस वॉल को बनाया तो क्या इम्परवियस हो गया क्या? परफेक्ट तरीके से दीवार में जो पानी घुस रहा था, ईंट की दीवार में नमी आ रही थी, इसमें आएगा क्या? नहीं आएगा। परफेक्टली इम्परवियस हो गया, इम्परमेबल हो गया। तो ये सच है, ये तो अच्छी बात है इसकी। जितने भी आपके सडन लोड आने थे दीवार में, तो ब्रिक की दीवार तो टूट जाती, लेकिन सडनली जर्क या सडनली इंपैक्ट लोड झेलने की क्षमता क्या हो गई, बढ़ गई। Capacity of resist the shock, झटके रोकने की क्षमता। नो, सबसे मजेदार बात है कि जैसे आप कभी कोई और वॉल बनाते हैं या कोई और जगह पर, तो वहां पर फॉर्म वर्क की बहुत एसेंशियली जरूरत पड़ती है, लेकिन यहाँ पर फॉर्म वर्क की भी जरूरत नहीं पड़ती है। सबसे मजेदार बात है, no need of the form work, ये भी सही। तो ये तीनों कारण तो इसके हैं भाई। चौथा को पढ़ लेते हैं, strength per unit mass is low. Directly आपका एक पर्टिकुलर एक यूनिट मास की बात करें तो स्ट्रेंथ कम हो रही है, ये सच है। यूनिट मास का मतलब डायरेक्टली आप ऐसा बोल सकते हैं कि स्ट्रेंथ क्या इसको बनाने से कम हो गया? अरे यार कैसी बात करते हो, स्ट्रेंथ तो भैया बढ़ेगी। और यही गलत पूछा गया था कि गलत है जो, तो गलत में आपका आंसर डी होगा ना, आंसर डी होगा ना, क्योंकि ये तो भाई स्ट्रेंथ बढ़ाएगा इनडायरेक्टली, तो इतनी मेहनत कर रहे इतना पैसा लगाओगे तो भाई स्ट्रेंथ बढ़ेगी कंपेयर टू the other जो नॉर्मल जो वॉल होती है। समझ गए बात को? तो ये गलत है भाई, स्ट्रेंथ बढ़ती है ना कि घटती है। तो ये बात आप समझ गए होंगे आप वायर मैश से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेटिंग टाइम है, कंसिस्टेंसी है, साउंडनेस है और फाइननेस है। तीन चीजें हैं, सॉरी चार चीजें हैं। इनमें से आपको बताना कि कौन सा टेस्ट आप किस, मतलब कि कौन सा अपरेटस किस चीज को मेजरमेंट करने के लिए आप करते हैं। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है। सबसे पहले आते हैं सेटिंग टाइम। यह है आपका सेटिंग टाइम। सेटिंग टाइम किससे निकालते हैं भाई? सेटिंग टाइम आपका हो इनिशियल सेटिंग टाइम हो फाइनल सेटिंग टाइम, निकालोगे तो किससे ही निकालोगे तो किससे ही, बिकाट अपरेटस से क्या, तो ये सच है। दूसरा है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी के लिए भी बिकाट अपरेटस लगता है, इसमें भी कोई गलत नहीं है, ये भी सच है, ये भी सच है। साउंडनेस को हम जब कहते हैं कि वॉल्यूम जब इंक्रीज करता है CEMENT, जब लाइम की एक्सेसिबिलिटी ज्यादा होती है, तो लिचेटलियर अपरेटस से करेंगे, ओनली लाइम। ऑटोक्लेव से लाइम और मैग्नीशिया दोनों की एक्सेसिबिलिटी को चेक कर लेते हैं, तो ये भी सच है। दूसरा आता है फाइननेस। फाइननेस के लिए ब्लेन्स एयर परमेबिलिटी टेस्ट या सीव मेथड या आपका टर्बिडिटी मेथड जिसको हम वैगनर मेथड भी कहते हैं, तो ये भी सच है भाई, ये भी गलत थोड़ी है। वीबी कंसिस्टोमीटर टेस्ट वर्केबिलिटी के लिए लगता है क्या, ये भी सच है। साथ ही साथ आपका वर्केबिलिटी के लिए स्लम कोन लगता है, कॉम्पैक्शन फैक्टर टेस्ट लगता है ना। स्पेसिफिक ग्रेविटी का आपको पढ़ना है तो ये है सर लिचेटलियर फ्लास्क, तो ये सच है। कंफ्यूज मत होना, एक होता है लिचेटलियर अपरेटस साउंडनेस के लिए और एक होता है लिचेटलियर फ्लास्क, ऐसा लगा होता है, ठीक है ना, ठीक। तो दोनों अलग अलग हैं, दोनों के काम अलग अलग, लेकिन सच है। मतलब कि छह के छह अपरेटस जो आपने लिखे ये सब सच हैं दोस्तों। यहाँ पर जो आपने जो बातें लिखी सारे के सारे अपरेटस सब सच हैं। तो हम कहेंगे कि सर सभी सही हैं, तो फिर तो डी हो जाएगा सर, डी हो जाएगा, ऑल इज करेक्ट। बोला गया था ना कि कौन सा सही मैच कर रहा है, कौन सा सही मैच कर रहा है, तो हम कहेंगे सारे मैच सही कर रहे हैं, ऑल इज करेक्ट। अच्छा क्वेश्चन था, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन था। अगर आपको नॉलेज थी, सभी टेस्टिंग को पढ़ा था और सबकी नॉलेज थी, तो आप इस जवाब को गलत कर सक गलत नहीं कर सकते थे। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the correct about the physical property of cement. Very good. अगर आपने CEMENT का फील्ड टेस्ट पढ़ा है भाई, CEMENT के अगर फील्ड टेस्टिंग पढ़े हुए हैं तो ये आपके लिए ही है ये क्वेश्चन। फिर तो नहीं पढ़ा है तो आपके लिए नहीं है, ये गलत हो जाएगा फिर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट कौन सा नंबर है, चौबीसवां, चौबीस नहीं इक्कीसवां, ट्वेंटी वन। चलो जवाब करो। हम्म ट्वेंटी वन। आप कहेंगे कि sir which is the correct about the physical property of cement, निम्न में से CEMENT का कौन सा भौतिक गुण सही है, बताओ। नहीं बताओगे?
देखो यार, निम्नलिखित में सीमेंट से भौतिक गुण सही है ये बताना। It colour should be uniform greenish grey, बिल्कुल सही बात है, सीमेंट का कलर ग्रीनिश ग्रे होना चाहिए। It should be feel smooth when the touch और रब्ड, बिल्कुल अगर आप जो है फिंगर से ऐसे टच कर रहे हो तो बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए, बिल्कुल आपका एक स्मूथ फील करना चाहिए। अगर आपका रब्ड फील हो रहा है, रब्ड फील हो रहा है तो गलत है। It should feel smooth when touched और रब्ड बिटवीन द फिंगर, जब आप रबिंग कर रहे हैं या स्मूथ कर वो कर रहे हैं तो बिल्कुल स्मूथ होना चाहिए। इससे फील होगा कि आपका वो फाइन है, और फाइन होगा तो उसकी स्ट्रेंथ को गेन करने की कैपेसिटी जल्दी से बढ़ेगी। If the hand is inserted in bag heap of the cement it should be feel warm, गलत बात है, गलत बात है डियर स्टूडेंट, परफेक्टली गलत है। वार्म नहीं होना चाहिए बल्कि कूल होना चाहिए फील। अगर आप सीमेंट के बैग में हाथ डालते हो ऐसे तो वो ठंडा होना चाहिए फील, क्योंकि ठंडा हो रहा है इसका मतलब कोई रिएक्शन नहीं हो रही, कोई हीट ऑफ हाइड्रेशन नहीं हो रहा अंदर। अगर गर्म फील हो रहा है इसका मतलब इंटरनली रिएक्शन हो रही है, हीट ऑफ हाइड्रेशन हो रहा है। हीट ऑफ हाइड्रेशन कैसे हुआ होगा? सीमेंट के जो मॉलिक्यूल हैं उसमें कहीं ना कहीं बाहर से, वातावरण से आपका मॉइस्चर लग गया होगा, नमी लग गया होगा। नमी के कारण आप जानते हैं ना सीमेंट में फील हो रहा होगा, मतलब कि हीट करना, हीट ऑफ हाइड्रेशन वही होता है। तो इसका मतलब वो अब आपका सेट होने वाला है भाई, हीट ऑफ हाइड्रेट हो रहा है अंदर, गर्म फील होने का मतलब वही है। तो एक समय जल्दी से जल्दी आने वाला है कि वो सेट होने वाला है, उसमें ढेले लम्स पड़ने शुरू हो रहे हैं। तो ऐसा सीमेंट आपका कोहेसिव नेचर कहाँ देगा? सीमेंट आपका बाइंडिंग मटेरियल यूज होता है, तो ऐसा सीमेंट यूज नहीं कर पाओगे आप, और कर भी पाओगे तो आप क्या करोगे, वो एक्चुअली में सेटिंग हो चुके होंगे, उसके बहुत सारे पार्टिकल सेट हो चुके होंगे, तो ये कहाँ से बाइंड कर देगा सारे पार्टिकल को? ये तो ऐसे ही मजबूत, इसकी स्ट्रेंथ घट गई। तो बेटा ये गलत है सरासर, ठीक है। ठंडा महसूस होना चाहिए, ये ध्यान रखना। If the small quantity of cement is thrown in the bucket of water it should float for some time before sink, बिल्कुल सही बात है। इस पानी का बकेट है, पानी का बकेट, इसमें तुमने क्या करा, सीमेंट का एक, एक चंक लिया और सीमेंट का डाल दिया। अगर ये सच में सीमेंट है, मिट्टी नहीं है, मतलब कि मिट्टी की क्वांटिटी ज्यादा नहीं है मिक्सिंग, तो भैया ये क्या होगा, कुछ समय इसमें क्या करेगा, एनर्जी इन्वॉल्व करेगा, ऐसा बुलबुला होगा, खूब बढ़िया से खूब नाचेगा दौड़ेगा ऐसा, उसके बाद सिंक होगा। लेकिन ये इसमें एडल्ट्रेशन मतलब कि इसमें मिक्सिंग ज्यादा है सिल्ट वगैरह की, सैंड वगैरह की, तो भैया ये खराब सीमेंट है माना, तो वो सिंक डायरेक्टली कर देगा बिना एनर्जी को इवॉल्व करते, बिना किसी फ्लोट करे हुए। तो डियर स्टूडेंट ये भी सच है कि फ्लोट होना चाहिए सिंक से पहले। तो आपके सच वाले आगे चार और एक गलत आ गया, तो वन टू का फोर आपका सही है भाई, बी ऑप्शन हो जाएगा इसमें करेक्ट। वन टू का फोर बी ऑप्शन इसमें करेक्ट होना चाहिए, ठीक है, समझ रहे बात को।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, the heat of hydration of cement can be reduced by. देखिएगा हीट ऑफ हाइड्रेशन को कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर 22 जल्दी से जवाब करो। हीट ऑफ हाइड्रेशन कैसे रिड्यूस कर सकते हैं? Reducing the proportion of C two A and C three S and C two A, मतलब कि ये तो हिंदी में लिखा है सी टू ए और सी थ्री ए, मतलब सी टू ए, अब सी टू ए है या सी थ्री ए है? सी टू ए तो वैसा कुछ है भी नहीं, सी थ्री ए होना चाहिए, चलो कोई नहीं। नेक्स्ट है second, decreasing the proportion of C three A and C three S. अच्छा, heat of hydration, okay. Increasing the fineness of cement, देखो द ना फाइनेंस ऑफ CEMENT बढ़ाओगे तो इससे नहीं होगा, मेरे हिसाब से बी है भाई। सी थ्री एस खासकर वैसे सी हीट ऑफ हाइड्रेशन आप घटाने की बात करें तो उस, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल सी थ्री एस होता है वैसे, क्योंकि हीट ऑफ हाइड्रेशन सबसे ज़्यादा जो रिस्पॉन्सिबल होता है सी थ्री एस होता है, लेकिन दोनों साथ साथ आ रहे हैं तो ये तो और बढ़िया काम कर लेंगे, तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट होता है दोस्तों, ठीक है। चलेगा, कंसिस्टेंसी की बात करते हैं जी। कंसिस्टेंसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी सबकी याद करनी होगी भाई, बहुत ही गजब क्वेश्चन है ये और बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है। क्वेश्चन नंबर 25, 25 है 23, 23, चलो देखो सेटिंग टेस्ट जब आप स्टैंडर्ड कंसिस्टेंसी पी निकालते हैं तो 0.85 ऑफ पी, साउंडनेस टेस्ट जब आप करते हैं तो 0.78 टाइम्स ऑफ पी, बिल्कुल याद हो गया आपको। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जब निकालते हैं तो P by four plus three percent, और टेंसाइल टेस्ट जब आप करते हैं ब्रिक्वेट टेस्ट से तो आपका P by five plus two point five, तो ऑल इज करेक्ट, तो डी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोफोबिक CEMENT कौन सा कोड स्पेसिफाई करता है? हाइड्रोफोबिक CEMENT जो है ना related with the I S code, जल रोधी CEMENT का कोड होता है डियर स्टूडेंट I S code 8043 1991, ये आपको याद रखना है, ठीक है। याद रखोगे? बिल्कुल रखेंगे सर, ओके। चलेगा, आगे बढ़ते हैं। The correct decreasing order of the rate of the rate of the heat of hydration. देखिएगा हीट ऑफ हाइड्रेशन को आप समझ तो लेते बहुत अच्छे से, लेकिन जब तक आपको ये टेबल याद नहीं है दोस्तों, इस टेबल को ध्यान से पढ़ो जरा। सी थ्री एस की बात करें तो ये इतनी एनर्जी को निकालेगा, 500 जूल, एनर्जी का मात्रा का आप जानते हैं ना यूनिट, 500 जूल पर ग्राम, एक ग्राम में। सी फोर ए एफ दो सौ साठ, सी थ्री ए आठ सौ आठ सौ पैंसठ है, आठ सौ छप्पन ही, आठ सौ पैंसठ, सही कर देना इसको, eight sixty five, eight sixty five joule per gram. Next आपका सी टू एस, तो ये आपका 420, नाम सही है ये। C three S tri calcium silicate, tetra calcium alumina ferrite, tri calcium aluminate, di calcium silicate, okay. ये चारों आपको याद रखने भाई। तो इसके हिसाब से आप ऑर्डर देखें तो ऑर्डर हो जाएगा आपका, किसमें दिखाना आपको, घटते क्रम में, मतलब कि सबसे ज़्यादा किसका है और सबसे कम किसका है। लगाओ भाई ऑर्डर में लगाओ, ऑर्डर में लगाओ दोस्तों।
सबसे ज्यादा किसका है? लेकिन डियर स्टूडेंट यहाँ पर है ना दो चीजें कंफ्यूज नहीं करनी है आपको, यहाँ पर कंफ्यूजन में दो चीजें रहती हैं। अगर इस ऑप्शन को देखें आप तो इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप बोलोगे सर कि एक सी थ्री होना चाहिए, सबसे बड़ा तो यही है, उसके बाद आपका सी थ्री एस आना चाहिए सर, उसके बाद आएगा आपका सी थ्री एस, पहले सी थ्री ए आया, फिर सी थ्री एस आया, फिर आपका सी टू एस आना चाहिए सर, है ना, और फिर सी फोर ए एफ आना चाहिए सर, सी फोर ए एफ है कि नहीं। इसको एक काम करता हूँ मैं, रुको जरा, ये वाली टेबल दोस्तों थोड़ा सा मॉडिफ वो करनी है मुझे, मतलब कि करेक्शन में करनी है, करेक्ट करनी है मुझे, थोड़ा सा मुझे हेल्प करना। ये सी फोर ए एफ जो है ये है चार सौ बीस, इसको सही कर रहा हूँ मैं, इसको सही कर देना भाई, इसलिए थोड़ा सा गलत मत, ये चार सौ बीस उल्टा कर दिया ना। और जो सी टू एस है इसका होता है दो सौ साठ। चलो मैं लिख देता हूँ आपको, ठीक है ना, अलग से लिख दूँ, अलग से लिख दूँ, नहीं तो कंफ्यूज रह जाओगे आप। चलो अलग से लिख रहा हूँ, देखो अलग से लिख रहा हूँ। सबसे पहले आपका सी थ्री एस आता है दोस्तों, सबसे पहले आता है आपका सी थ्री एस जिसका पाँच सौ है, ऊपर लिख दे रहा हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है ना, अलग से लिख दे रहा हूँ मैं, इसको हटा दो, इस टेबल को हटा ही दो, इससे कंफ्यूज हो रहे हैं ना आप, हटा ही दो इस टेबल को, लो यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। सबसे पहले आता है आपका C three S, C three S का होता है डियर स्टूडेंट पाँच सौ जूल पर ग्राम, पाँच सौ लिख रहा हूँ बस। उसके बाद आता है जैसे कि आपका C two S, C two S का लिखा जाए तो दो सौ साठ जूल पर ग्राम। जैसे मैं कहूँ C three A, so C three A का होता है आठ सौ पैंसठ, ठीक है ना। और एक आता है आपका सी फोर ए एफ, तो सी फोर ए एफ का था चार सौ बीस जूल पर ग्राम। अब इसके अब दो चीजें हैं, देखिएगा दो चीजें डियर स्टूडेंट, कंफ्यूज मत होना। देखिए इस क्वेश्चन में जो है कंफ्यूजन रहता है, इस कंफ्यूजन को दूर कर दो, आज ही कर दो, अभी कर दो, ठीक है, इस कंफ्यूजन को अभी दूर कर दो। कैसे? पहला जो कंफ्यूजन है वो है आपका कि Based on, based on heat evaluation, based on heat evaluation, मतलब कि उष्मा को उत्सर्जित, उष्मा को उत्सर्जित करने के आधार पर, तो सबसे ज्यादा डिक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है ना। तो आप बोलेंगे सर सबसे ज्यादा है सी थ्री एस का, नहीं सी थ्री एस नहीं, सी थ्री ए का, है ना, सबसे ज्यादा है सर सी थ्री ए का, उसी के आधार पर लगा रहा हूं, है ना। उसके बाद है सर सी थ्री ए के बाद हम देखा जाए तो फिर है सर सी थ्री एस का, फिर देखा जाए तो सर सी फोर ए एफ का है, सी फोर ए एफ का है टेट्रा कैल्शियम एल्यूमिनियम फेराइट, और फिर है सर सी टू एस का। तो ये ऑर्डर है आपका किसके हिसाब से कि कौन सबसे ज्यादा एनर्जी को निकालता है। जैसे मैं कहूं कि चार लोग हैं, किसके द्वारा ज्यादा एनर्जी इन्वॉल्व हो रही है, तो सबसे ज्यादा किसकी, सी थ्री ए की, फिर ये इसकी एनर्जी इतना ज्यादा निकालेगा। लेकिन एक और ऑर्डर पूछा जाता है आपसे जो इंपॉर्टेंट है इससे भी, और वही पूछा भी गया था, वो है आपका डिस, आपका rate of hydration of, rate of heat of hydration, rate of heat of hydration dear student. दूसरा है ऑर्डर, यहां पर स्टार करके लिख रहा हूं, as per, based on the as per rate of, ये इंपॉर्टेंट है, rate of heat of, rate of hydration, heat of hydration, heat of hydration. मतलब समझे आप, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। एक है आपका कि कौन सबसे ज्यादा हीट इवॉल्व करेगा, पूरा CEMENT आपने मिला दिया तो धीरे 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 सबसे ज्यादा जो लाएगा ये करेगा एनर्जी, ये डेवलप करेगा। लेकिन रैपिडनेस किसकी ज्यादा है, सबसे रेट ऑफ, मतलब किस समय के साथ साथ किसकी रैपिडनेस सबसे पहले कौन करेगा, तो सी फोर ए एफ करेगा। ऑब्वियसली ये सबसे पहले हीट ऑफ हाइड्रेट करेगा, मतलब कि हीट ऑफ हाइड्रेशन का जो रेट है, रेट ऑफ हीट हाइड्रेशन जितना भी इसका कम है ज्यादा, जितना भी इसका कितना वैसे 420 है, लेकिन सबसे पहले यही हीट ऑफ हाइड्रेशन एनर्जी को इन्वॉल्व करेगा ये कंपाउंड। उसके बाद सी थ्री ए वाला, उसके बाद सी थ्री जितने भी है, जो भी है, जितना भी है इसका 865 है, ज्यादा ही है वैसे, तो ये दूसरे नंबर पर ये करेगा, इसका ऑर्डर दूसरे नंबर पर है। तीसरा आएगा आपका सी थ्री एस, इसका रेट ऑफ हाइड्रेशन ये, और लास्ट में आपका सी टू एस, तो दोनों जगह पे लास्ट ही है बेचारा। तो डियर स्टूडेंट ये दोनों ऑर्डर पूछे जाते हैं। अगर आपने देखा रेट शब्द समय के साथ rate of heat of hydration, तो ये ऑर्डर लगाना, ये दोनों डिक्रीजिंग ऑर्डर में है। और अगर आपसे बोला जाए ये भी डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, दिख रहा है वैसे मैंने साइन बना रखा है, और ये है आपका based on the heat evaluation, heat evaluation, okay.
तो चलिए हम क्वेश्चन पर आते हैं। हम क्वेश्चन हमारा यहाँ पर ये बोला गया है कि यहाँ पर रेट शब्द आपने देख लिया, देखो rate of heat of elevation, rate of heat of hydration, तो याद हो गया आपको। अगर रेट शब्द ना होता, केवल ये लिखा the grading of the hydration of cement, जब रेट शब्द होता है ना टाइम्स ऑफ द टर्म्स, तो आपका सी फोर ए एफ हो जाएगा, फिर सी थ्री ए हो जाएगा, फिर सी थ्री एस हो जाएगा और फिर सी टू एस हो जाएगा। मतलब कि फिर से लिख रहा हूँ, सी फोर ए एफ सबसे ज़्यादा, फिर सी थ्री ए, फिर सी थ्री एस और लास्ट में सी टू एस। लेकिन यहीं पर उल्टा कर दिया जाए इवेल्युएशन के हिसाब से, तो सबसे ज़्यादा किसका सर, सी थ्री ए का, फिर किसका सर 500 वाला सी थ्री एस का, फिर किसका सर सी फोर ए एफ का 420 वाला, फिर किसका लास्ट लास्ट में सी टू एस का 260। इस ऑर्डर को भी याद रखना, ठीक है, तो गलत मत करना, इसको भूल जाओ, ये टेबल गलत है, इसको मैं हटा दूंगा, ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक हो रखा उसमें। चलिए इस क्वेश्चन का जवाब करो। For testing the cement, for testing the compressive strength, for testing the compressive and tensile strength of cement, the cement mortar is made by the mixing cement and standard sand in the proportion of the, बोलो क्या रेशो? अरे कुछ नहीं है, जब आप सीमेंट और सैंड का जब कंप्रेसिव स्ट्रेंथ निकालते हैं ना, तो इनॉर्ट सैंड लेते हैं आप और सीमेंट की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ निकालते हैं जब सीटीएम मशीन में, तो आप स्टैंडर्ड सैंड लेते हो कि नहीं लेते इनॉर्ट सैंड, तो वन रेशो थ्री रहता है। अगर आप 600 ग्राम सीमेंट ले, 600 ग्राम सैंड ले रहे हैं तो 300 ग्राम क्या लेना पड़ेगा, सैंड, सीमेंट सॉरी। तो ये बात ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 27, Which one of the following cement contains the maximum percentage of the dicalcium silicate? भाई डाइकैल्शियम सिलिकेट का मतलब है कि आपको हीट ऑफ हाइड्रेशन कम करा दिया है, इसका मतलब लो हीट सीमेंट है ये। लो हीट सीमेंट डैम वगैरह में यही तो रिपेयर करोगे आप, लो हीट सीमेंट है। डाइकैल्शियम सिलिकेट मतलब सी टू एस कम कर दिया है, इसका मतलब लो हीट सीमेंट। जहां सी थ्री एस ज्यादा होगा वहां पर high heat cement. Colour cement, white cement consist of the which percentage of pigment का परसेंटेज कितना रहता है? तो लगभग लगभग जवाब करेंगे आप। क्वेश्चन नंबर 28 आपको याद रखनी है ये चीजें, ये क्वेश्चन आपके सारे बेहतरीन है जो आपको याद रखना है। तो 5 से 10 आपका जो है डियर स्टूडेंट परसेंट रहता है। चलेगा नेक्स्ट है soundness of the cement tested by बस जस्ट पहले ही आपको डिस्कस किया है। सीमेंट का साउंडनेस जो हम चेक करते हैं क्वेश्चन नंबर 29, तो आप कहेंगे कि सर क्वेश्चन नंबर 29 में आपका आंसर हो जाएगा। साउंडनेस के लिए देखिएगा आपका सीमेंट का साउंडनेस के लिए बिकाट अपरेटस, लिचेटलियर अपरेटस, आप कहेंगे कंप्रेसिव स्ट्रेंथ टेस्ट और none of these. Question number 29, तो गजब हो गया सर, आप लिचेटलियर अपरेटस यूज करते हो कि नहीं करते हो? बिल्कुल। चलेगा, आगे चलते हैं। CEMENT की सामर्थ्य के लिए कौन सा अवयव उत्तरदायी होता है? Which compound of cement is responsible for the strength of cement? मतलब कि इन चारों में से कौन सा रिस्पॉन्सिबल था? पिछली क्लासों में मैंने बता रहा, मतलब पिछली क्लास में बताया था और इसमें भी बता रखा है, बताया था आपको। पिछला टेबल याद आ रहा है? टेबल पे ले जाऊं आपको? चलो टेबल पे ले जा देता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट टेबल आपको बताया था, टेंशन ना लो, मैं आपको टेबल पे ले जाता हूँ, घबराओ मत आप। इस टेबल को देखना आप ध्यान से, इस टेबल को देखना आप ध्यान से। क्या बोला था देखो, सिलिका को देखो जरा, गिव्स द स्ट्रेंथ, सिलिका ये स्ट्रेंथ देता है, लेकिन बहुत ज्यादा भी डाला तो फिर स्लो कर देगा सेटिंग को। तो यही तो है बस, काहे डरते हो तुम लोग यार, समझ गए बात को। तो सिलिका है वो स्ट्रेंथ के लिए। तो क्वेश्चन नंबर किस में थे हम? 27, 28, 30 में थे। तो डियर स्टूडेंट आपका जवाब हो चुका है कि सर हाँ सिलिका हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सिलिका हो जाएगा दोस्तों, silica, silica is correct option, ये वाला बी ऑप्शन। ठीक है, चलिए फिर बी ऑप्शन हो गया। ठीक है, question number 31, one of the main, one of the main demerits in the using of the lime mortar is that. देखो लाइम मोटार जानते हो आप, लाइम मोटार जिसमें लाइम बाइंडिंग मटेरियल की तरह काम करेगा, तो एक डिमेरिट्स है, एक ड्रॉबैक है एक तरह से। क्या है वो ड्रॉबैक? मतलब कि एक नुकसान एक तरह का। तो आप कहेंगे कि सर वो ड्रॉबैक जो है ये क्या करेगा, डज नॉट क्विक सेट, जल्दी से सेट नहीं हो पाता, टाइम लगाता है बहुत। Which one of the following compound is responsible for the quick setting of the cement? Very good. Quick setting के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? तो आप कहेंगे कि सर कौन सा होगा, क्विक सेटिंग की बात हो रही है, क्वेश्चन नंबर 32। तो ध्यान से जवाब करूंगा, पहले भी मैंने क्वेश्चन को घुमा के जरा बता दिया था आपको, पहले दूसरे में आया था वो, हमने कहा था कि स्लो सेटिंग के लिए, क्विक सेट मतलब कि सॉरी रैपिड सेटिंग के लिए, जल्दी सेटिंग के लिए, क्विक सेटिंग के लिए जो रिस्पॉन्सिबल रहता है ना वो एल्यूमिनियम कंटेंट रहता है, A L two O three, aluminium oxide. क्या होता है वो? एल्यूमिनियम ऑक्साइड। ये बताया था क्या? बिल्कुल बताया था सर। चलेगा, यहाँ पर कुछ बातें लिखी भी हैं आपके लिए, ध्यान से देखना। लाइम है आपका जैसे कि वो कंट्रोल करता है स्ट्रेंथ, वही बातें जो मैंने पहले भी आपको कर दिया था, ठीक है ना। सिलिका क्या करता है? स्ट्रेंथ करता है, स्ट्रेंथ में ऐड करता है। एल्यूमिना देखा जाए तो प्रोवाइड द क्विक सेटिंग, ये लिखा गया है। आयरन ऑक्साइड देखा जाए तो प्रोवाइड कलर और हार्डनेस। मैग्नीशियम देखा जाए तो प्रोवाइड द हार्डनेस और कलर। एल्कलीज जो है आपका एफ्लोरेसेंस को बढ़ावा देता है, ठीक है ना। तो ये सब बातें मैंने पहले भी आपको डिस्कस की थी, यस और नॉट? की थी कि नहीं की थी? बिल्कुल की थी सर।
ठीक है, तो ये सब तमाम बातें आपकी थी आज। चलिए, तो ये CEMENT की सब इंपॉर्टेंट बातें थी डियर स्टूडेंट, जो आपको पता भी थी, जो नहीं भी पता थी, और नहीं भी पता थी तो हमने बताया आपको, बहुत अच्छे से समझाया। तो CEMENT का एक परफेक्ट तरीके से रिवीजन आपको मिल गया। मुझे नहीं लगता कि CEMENT में कुछ इससे भी बाहर आती होंगी चीज़ें, और आपने देख भी लिया इन सभी क्वेश्चनों में सारी चीज़ें इंक्लूडेड थी। मुझे नहीं लगता कि कोई भी चीज़ ऐसी हुई होगी जो कि आपके इंक्लूड नहीं रही होगी। टाइप्स ऑफ CEMENT में थोड़ा सा एक दो चीज़ें इंक्लूड नहीं थी, वो मैं आपको जो है फुल प्रैक्टिस में कराऊंगा आगे, जब हमारे फुल लेंथ पेपर चल रहे हैं तो फुल लेंथ पेपर में भी आपको इंक्लूड करा दूंगा। ये स्पेशली आपका CEMENT का मैंने BMC क्योंकि इंपॉर्टेंट होता ही है सभी एग्जामों में, जैसे UPMRC में है वहाँ पर भी इंपॉर्टेंट है, और भी एग्जामों में इंपॉर्टेंट है ही, इसलिए करा दिया, ठीक है ना। चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट सेशन में, बस चैनल के साथ जुड़ते रहें आप, और थैंक यू वेरी मच।